Good morning, welcome back students, last time हम पढ़े थे landforms, आज हम landforms के ही continue कर रहे हैं, landforms में हम देखे थे mountains, mountains, then हम देखे थे plateau, plateau, और हम एक छोड़ दिये थे, अभी continue करना है वो, plains, first plains क्या है students, plains मतलब जमीन, सीधी जमीन, रहते ही थोड़े बहुत गड़े वगएरा कुछ, मगर वो जमीन में क्या रहता, एक दम, क्या रहता, straightness रहता, उसको बलेंगे, plain, ठीक है, plateau हम देखे थे, table land, mountains हम देखे थे, पहाड, ठीक है, यह सारे हमारे landforms है, जमीन के, क्या है, mode, landform, जो जमीन, जिस तरह से बनी देखने वाली खूबियां, ऐसा भी बोल सकते हम, जो देखने पर एक अच्छे features दिखते हैं हमारे पास, हमको पता है ना, लाताला ने, दुनिया में कहीं चीज़ें बनाई है, वो सारी नयमतें, वो सारी चीज़ें देखने लायक है, बड़े-बड़े पहाड, ठीक है, physical features में क्या क्या आथा, hills, वो ही mountains, okay, mountains, यह तो plains, land form भी है, ठीक है, plateau, और क्या है, mountain, plains, platues, rivers, ठीक है, so these are the physical features, okay, अभी हम देखेंगे, तेलंगाना के physical features, map में, ठीक है, यहाँ पर अपने पास map है, देखिए, इसके boundaries, ठीक है, इसके hills, इसके major rivers, reverse, reverse दिख रहे है, यह reverse, इसके boundaries देखिए, अपने तलंगाना के, and major reverse देख लिए, lower, lower तलंगाना, नीचे वाला तलंगाना, यह उपर वाला है, ठीक है, इसको lower बोलेंगे, इसको upper बोलेंगे, district के boundaries देखिए, थोड़े बारीख है, and state boundaries भी देखिए, थोड़े मोटे वाले, यह है हमारा physical features of तलंगाना, now we will continue with our delta, what is delta, delta क्या है students, can anybody tell me, a triangular land formation in a river, due to sedimentations, in other words, the triangular shape fertile deposition of sediment over a large area, मतलब, एक पानी जो river बहती ना, उसके अपने आप रस्ता बन जाता, हमने बनाया तो नहीं, बनाया हम, नहीं, अपने आप उसका क्या होता, चार तरफ रस्ता बन जाता, वो नहरें बन के क्या होती बहती फिर वो बाद में से क्या होती फिर एक जग मिल के समंदर में फिर एक रास्ता बना लेती यही जो पानी फैल के जो रिवर वैली इसको बोलेंगे हम डेल्टा ओके एक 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 जाम्पल है कृष्णा डेल्टा ठीक है अभी the two main rivers of तेलंगा ना गोदावरी यहन्ट और क्रिश्णा हमारे हें इन 2010 अमारे स्टे के दो में रिवर्स कॉणसे कॉणसे है गोदावरी एन खिर ईंट एंटर Stephen नियर बसारा ओफ नीर्मल डिस्ट्रिक कहा पी मिलती है हम रहे स्टेट में我ाँ पीन पी बसारा नीर्मल डिस्ट्रिक के अब ये यह जो है चोटे चोटे रिवर्स हो के क्या होती ही एक बड़ी रिवर बनती ही बाद में से ठीक है? और लास्ट में यह कहां पर जा रहे है हमरे इंडिया के बाहर यहां पर बै आफ बे में बेयोफ बिंगल है बे उफ विंगल में, क्या होता हूँ, मिल जाता चाके लास्ट में, ओके, तो, यहाँ पे और एक पिक्चर है, students, यहाँ पे देखे, दिख रहा है, रिवर्स किस तरह से, जाके, पहल रहे, बारिक-बारिक हो जा रहे, फिर वो पूरे मिल के क्या होते है, एक जगा समंदर में मिल जाते है, ठीक है, यह कृष्णा डेल्टा है, यह गोदावरी डेल्टा है, ओके, यहाँ पे देखे, students, यह समंदर है ना, समंदर में से जो फ्लड हो के आता ना, मतलब जो पानी का जो तूफान आता, हर सल क्या होता, पानी में, जाड वगर ऐसा, अब लेके क्या होता, फ्लड आया तो नॉर्मल सी बात है, जाड उखड जाते, पूरे फैल जाता ना, पूरा, फैल के क्या होता, वाँ की मिट्टी में, क्या होता, एक एंड्रिच्ट मिट्टी हो जाती, क्या होती, एंड्रिच्ट मतलब हाड चीज में, उसको, क्या बोलते है, सब जाड वड़ कि क्या होती हो पानी में मिटी में मिलके वह स्वाइल बहुत अच्छी स्वाइल बन जाती वहां की ठीक है अब जब एक बार नजार डालते हैं हमारे फिजिकल फीचर्स यहां पर डिक्यन प्लाट्यू है हमारे पास यह सारे क्या है देखिए यह हिल्स है यह जो है ना यह ब्राउन कलर यह सारे हमारे पास हिल्स है यहां पर प्लाट्यू है यहां पर अरेबियन सी है हमारे पास समंद इंडिया, यहां पे जितना भी है हमारा, यह इतने फीचर्स है हैं यहां पर, नीच्य वाले अरिया में अभी समझ गें students, एक बार remind देखेंगे, हमने first क्या च्रफ्न किया था, landforms, landforms में हम पढ़े mountains, पहाड, Pastus, Table land Table land Then plains Then हमने पढ़ा physical feature Physical features में थी हमारे rivers Mountains Plains Plateaus And all और हमने पढ़ा delta Krishna Godavari delta जो हमारे तेलंगाना में है तेलंगाना के deltas पढ़े तेलंगाना के mountains भी पढ़े हम तेलंगाना के platews भी पढ़े Plains भी पढ़े ठीक है? यह सारे चीज़े अभी हमें continue करना है इसी chapter में 3rd chapter का part 2 है यह first part था सिर्फ आप लोगों को समझाने के लिए अभी हम second part में पढ़ेंगे एक village के बारे में ठीक है Thank you students